दोस्तों, भारत ने रशिया से खरीदा है दुनिया का number one air defence system यानी S400। इसकी कुल 5 रेजिमेंट हमने खरीदी है, जिनके की Delivery रशिया द्वारा भारत को शुरू कर दी गई है। अभी कुछ ही समय पहले खबर निकल कर आई थी कि S400 की पहली रेजिमेंट भारत को डिलीवर्ड कर दी गई है और साथ ही साथ इसका डिप्लॉयमेंट भारतीय सेनाओं द्वारा शुरू भी कर दिया गया है। बीच में फिर खबर निकल कर आई थी कि सेकंड रेजिमेंट को भी जल्द ही पहुंचा दिया जाएगा भारत। तो अब मैं आपको बता दूं, कुछ नई खबरें इससे जुड़ी हुई निकल कर आ रही है, इसकी डिप्लॉयमेंट से रिलेटेड, इसकी Delivery से रिलेटेड, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूं। और सबसे बड़ी बात, इसमें मैं आपको S400 से रिलेटेड वो सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा जो अक्सर आप मुझसे पूछते रहते हैं और जो अभी तक आपके क्लियर नहीं हुए हैं। देखिए, सबसे पहला तो डाउट ये था कि इसकी कितनी रेजिमेंट हमें मिली है अभी तक और कब मिलेगी, क्या डेडलाइंस है। तो मैं आपको बता दूं कि 2023 तक हमें 5 रेजिमेंट मिलनी है, तब तक लगातार कंटिन्यू इसकी Delivery हमें मिलती रहेगी रशिया द्वारा। यहाँ पर आगे इस तरह की खबर नहीं आएगी कि हमें आज चलिए 2 पूरी हो गई, आने वाले समय में 3 पूरी हो जाएगी, फिर 4 पूरी हो जाएगी, ऐसी खबर नहीं आएगी। ये Delivery लगातार चलती रहेगी, इसमें कभी भी कोई ब्रेक नहीं होगा, क्योंकि एक रेजिमेंट की बात की जाए तो ये बहुत बड़ी होती है। मैंने आपको एक वीडियो में बताया था, इसमें बहुत सारी चीज़ें होती है। तो 5 रेजिमेंट यानी बहुत सारा आइटम हो गया, तो इनको पहुंचाने में समय लगेगा। वो तो ये बहुत बड़ी बात थी कि देखिए हमने S400 जैसे ताकतवर एयर defence सिस्टम खरीदा और उसकी पहली रेजिमेंट हमें मिल चुकी है। इस वजह से इस तरह की खबरें निकल कर आई कि हमारी Delivery का जो स्टेज है वो यहाँ तक पहुँच चुका है कि पहली रेजिमेंट मिल गई है। आने वाले समय में ये नहीं पता चल पाएगा कि अभी तक कितनी रेजिमेंट हमें मिल चुकी है, समझ गए। इसके बाद जो खबर निकल कर आ रही है वो मैं आपको बता दूं। पहले खबर निकल कर आई थी कि अप्रैल मंथ में इसकी पहली रेजिमेंट की डिप्लॉयमेंट कंप्लीट होगी, जो कि हम लोग पंजाब प्रांत के आसपास कहीं करने वाले हैं। लेकिन अभी जिस तरह की चीजें सामने निकल कर आ रही है उनके हिसाब से फरवरी मंथ यानी यही वाला मंथ, इसमें इसके पहले रेजिमेंट की डिप्लॉयमेंट पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगी और ये ऑपरेशनल होने लगेगा। जी हाँ, इसी के साथ साथ बताया गया है कि हमारे कुछ और पर्सनल्स रशिया पहुंचे हैं और वहां पर S400 की ट्रेनिंग ले रहे हैं। अभी हम लोग ऑलरेडी कई सारे पर्सनल्स को इसकी ट्रेनिंग करवा चुके हैं, अभी फिर से हमने करवा दिया, इसका मतलब हम लोग बड़े पैमाने पर इसकी Delivery ले रहे हैं और जल्दी से जल्दी इन्हें हम लोग ऑपरेशनल करना चाहते हैं, तभी ना इतनी बड़ी मात्रा में हम लोग ट्रेनिंग का कार्यक्रम रख रहे हैं। इसी के साथ साथ बताया जा रहा है कि जो सेकंड रेजिमेंट हमें मिलने वाली है वो भी काफ़ी हद तक डिलीवर हो चुकी है, कुछ चीज़ें बाकी होंगी लेकिन मैक्सिमम चीज़ें हमें प्राप्त हो चुकी हैं और इनको लेकर भी अब डिप्लॉयमेंट की प्लानिंग की जा रही है। मैं आपको बता दूं कि जिस तरह से पहले सामने निकल कर आया था कि पहली रेजिमेंट पंजाब प्रांत में कहीं ना कहीं वो डिप्लॉय की जाएगी, इस तरह की चीज़ें सेकंड रेजिमेंट के साथ नहीं की जाएगी। यानी इस बार कोई खबर नहीं निकल कर आएगी कि सेकंड वाली रेजिमेंट को हम लोग किस इलाके में डिप्लॉय करने वाले हैं। हालांकि यहाँ पर पिक्चर पूरी पानी की तरह क्लियर है कि इसे हम लोग चाइना को काउंटर करने के लिए नॉर्थ ईस्ट के किसी इलाके में डिप्लॉय करने वाले हैं, ये बिल्कुल तय मान लीजिए आप। तो मेरे ख्याल से अब आप किसी से नहीं पूछेंगे कि हमें कितनी रेजिमेंट अभी तक मिल चुकी है और ये Delivery पूरी कब होगी।
साथ ही साथ मैंने आपको बताया कि फरवरी मंथ में ही पहली रेजिमेंट की डिप्लॉयमेंट कंप्लीट होकर वो ऑपरेशनल होने लगेगी। सेकेंड रेजिमेंट के लिए प्लानिंग चल रही है जिसकी Delivery काफ़ी हद तक भारत को हो भी चुकी है। तो मोटा मोटा अगर आप अनुमान देखें तो, तो फरवरी मंथ में जहां पहली रेजिमेंट की डिप्लॉयमेंट कंप्लीट हो जाएगी, वहीं पर अप्रैल मंथ के एकदम शुरुआत में सेकंड रेजिमेंट की भी डिप्लॉयमेंट पूरी तरह से कंप्लीट हो सकती है। तो कुछ इस तरह की प्लानिंग है S400 को लेकर और इसकी डिप्लॉयमेंट को लेकर। अब इस पूरे मुद्दे पर आपका जो भी मानना हो नीचे कमेंट करके जरूर पूछिएगा।